नमस्कार स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ अम्रिता खबरों को विस्तार से जानेंगे लेकिन उससे पहले नजर हेड्लाइन्स पर वाललंपूर में पूर्वी एश्या शुखर सम्मेल नांच आतंग बाद और दच्छन चीन सागर के मुद्धे पर होगी बात चीत मनेश्वा के प्रवासी भार्तियों को संबूधित करेंगे प्रुधान मंत्री नरिंद्र मुद्ध गुद्धान मंत्री का असियान देशों को निवेश का नियोता दोख़ार पचीज तक दोसो अरब डॉलर तक व्यापार बढ़ाने का इराधा पार दर्शी करव्यवस्था का भीवादा आतंकी गुटों से जोड़ी जानकारी साज़ा करेंगे भारत और चीन वीजिंग में ग्री मंत्री की चीन के शुश निताओं के साथ बैठक के बाद साज़ा बयार अंतरास्ट्रिय मंचों पर बढ़ीदा सहियो बिहार में कानून विवस्था को सर्वोच प्रात्त मिक्ता मुख्यमंद्रे नितीश कुमार का एलान 30 नवंबर से विधान सभा कसत पंक जाड़वारी ने जीती विश्वस लूकर ट्रैम्पिंशिप त्वीन के खिलारी चाव शिंद्धों को दिमान जिंदगी का पंधर्वा खता खबरे विस्तार से प्रधान मंत्री नरिन मोदी के मलेशिया दोरी का आज दूसरा दिन भी खासा व्यवस्थाव से भरा रहने वाला है वो राजधानी कौललंपूर में पूर्वी एशिया श्विखर समेलन में हिस्सा लेंगे आसियान बैठर की तरह ही इसमें भी आतंगवास से निपटने दर्चुन चीन सागर और अक्ष्वेत्रे सहयोग पढ़ाने पर चर्चा की उम्मीद है पूर्वी एशिया श्विखर समेलन में 18 देश भागिदार है इसमें आसियान और एशिया प्रशांत के देशों के साथ अमेरिका और रूस भी साजीदार है इसमेलन इस्थानी समय के मताबिक सुबह करीब 11 बजे शुरू होगा इससे पहले कौाल अलंपूर घोशना पत्र भी जारी होगा पूर्धार मंतरी नरिंद्र मुदी इस्थानी समय के मताबिक शाम चार बजे आरके मिशन का दोरा करेंगे जहां वो स्वामी विवेक अनंद की मूर्ती का रावरन करेंगे इसके बाद उनका मलेशिया इंटरनाशनल कल्चर सेंटर में लोगों से मुलाकात का कारेक्रम है जिसके लिए काफी तैयारियं की गई है प्रधान मंतरी लेंदन के वेंबलिस स्टेडियम कारेक्रम की तरहे मलेशिया में रहने वाले प्रवासी भारतिये समुदाए के लोगों को भी संबोधित करेंगे मलेशिया में भारतियो चायोग ने प्रधान मंतरी के लिए रात्री भोच का भी आयोजन किया है इसके अलावा नरेंदर मोदी का मलेश्या के प्रधान मंत्री नजीब रज्जाक से अलक से मुलाकात का कारिक्रम है जहां दोनों देशों के बीच द्युपक्षिय बातशीत की उम्मीद है और मलेश्या के राजदानी कौरलानपूर से पोर्लाइन पर हमारे समबादाता अखिलेश सुमन हमाई साथ जुड़ गए हैं अखिलेश आज पूर्व एश्या शिकर सम्मिलन हैं क्या उम्मीद करें प्रधान मंत्री यहां आज किन मुद्दों पर बोल सकते हैं यहां अमेरिका के राजपती होंगे यहां रूस के प्रधान मंत्री होंगे तो इसमें सबसे बहुत बात होने वाली है वहां बात होने वाली है टेर्रिस्ट जो अटेक्स हुए हैं इधर के दिनों में माली में आपने देखा टेरिस रटेक हुआ, फ्रांस में टेरिस रटेक हुआ और टेराल एलर्ट इधर साउथ इस्टेशियन कंट्री के उपर भी था जो हम मलेशिया में आज हम हैं वहाँ भी टेरिस रटेका एलर्ट था तो आप समझ सकते हैं कि एक गंभीर परिस्टिती इधर के दिनों में और आई है अतंगवादी समोह के बीच में और खास्त दूर्पे जो समाज में असा हिस्टनुता बढ़ रही है जो रेडिकलाइजिसन हो रहा है यूथ का हैँ और दूसरी जो महतपौन बात है हुआ बात है कि इस इलाके के लोगों को इस इलाकी के देशों को South China Sea का जगड़ा है उस जगड़े पर बात होगी और भारत में अपनी स्थिती के पाले से ही असपस्ट कर रही है जल उन्होंने जापान के पधान मंत्री से पधान मंत्री ने मुलाकात की उन्होंने चीन के पधान मंत्री से मुलाकात की ज़ागरे की सिद्धिन नहों कि यह एक बहुत बहुत ब्ला व्यापारीक ग्रूप है और इस व्यापारीक ग्रूप से बहुत सारे जहाज जाते हैं और यह एक तरह से अस्टेलिया होते हुए अमरिका का भी रास्ता है और दूसरी तरह अगर आएं लोट कराएं तो प्रसां जबे को और इसके कारण उपन तनाव को किस तरीके से निख जा जाएगा इस पर इस्टेसिया और साउट इस्टेसिया और भारत तरूस अमरिका चीनी सब मिलकर कुछ बाते करेंगे अमरिका जी बलकुल आगर हम बात करें पर इस हमले के बाद हो रहे हैं समेलन में क्या उम जबातंकवादी लोगों को गुरूम कर रहे हैं लोगों को आकरशित कर रहे हैं अपने अपनी चपेट मिलेने के लिए अपने अपने संधशन में सामिल करने के लिए तो इस तरह के हाट्स पॉस को चीनित किया जाएं इंटिलिजन सेरिंग के द्वारा और उसे सू में ही या तो उनलों को अलग अलग किया जाए, उनलों को समझाने बुझाने, उनलों को चास तरीके का प्रेशिक्चिन लिए जाए या वैसे लोगो इस तरीके से कह से प्रवाव नहीं पढ़ें तो एक रणिती बनाई जानी है जो एक रणिती होगी सेनीक अस्थर पर भी, सब्सक्राइब वे ऑफिर समाजिक कारणों से इसद्स्राइब घखओ अगरान वटली उनले के रिखना जांग दाने काकराएं ताकि समाजिक कारणों से इस ताक रेडिकलाइजिसन ना हो अम रिदा भारत आशियान सम्मेलन को संबोधित करते हुए प्रधान मंतरी नरंद्र मोधी ने आतंकवाद को दुनिया के सामने सबसे बड़ी चुनोती खरार दिया उन्होंने इससे निपटने के लिए आशियान देशों के साथ सहयोग बढ़ाने का आवान किया प्रधान मंतरी मोधी ने दक्षुनी चीन सागर समेथ सभिक शेत्रिय विवादों का शांतिपोन तरीके से हल निकालने पर जोर दिया प्रधान मंतरी मोधी ने आशियान के सभी दस सदस्यों के साथ समुद्री सुरक्षा, समुद्री लुटेरों से निपटने समेथ मानव्य और प्राकर्तिक आपदा राहत जैसे महत्पुन क्षित्रों में सहयोग के लिए खास योजना बनाने का सुझाव दिया नरेंद्र मोधी ने कनेक्टिविटी को खुशाली का साजहा रास्ता बताते हुए आशियान देशों के साथ संपर्क बढ़ाने के लिए एक अरब डॉलर के लाइन ओफ क्रेडिट की घोशना की भारत मैनमार्थ हाइलेंड तिर्पक्षिय हाइवे पर योजना के 2018 तक पूरा होने की उमीद भी जताई उन्होंने भारत आशियान विज्ञान और प्रद्योगी की विकास कोश को मौझूदा 10 लाख से बढ़ा कर 50 लाख डॉलर करने का भी एलान किया भारत ने शोध और विकास के लिए साजहा इनोवेशन प्लेटफॉर्म बनाने की भी इच्छा जाहिर की है आशियान देशों के साथ भारत तीन तरीके से जोड़ना चाहता है एक भौगोलिक रुप से, दुसरा व्यापारिक रुप से और तीसरा सुरक्षा करनों से राजसवा टेलिवीजन के लिए क्वाला लंपूर से अखिले सुमन प्रुधान मंत्री नरेंद मोदी का ये माना है कि एक कीस्वी सदी एश्वा की होगी आशियान कानुबार और निवेश सम्मेलन को संबोधित करते वे मोदी ने कहा कि भारत में सभी देशों के लिए सुनहरे अवसर हैं नों निवेशकों के लिए पारदर शीकर वेवस्था देने का भरूसा जताया प्रुधान मंत्री ने आशियान देशों को भारत में बुनियादी परयोजनाओं में निवेश करने के लिए आमंत्रित किया मोदी ने आसियान देशों को भारत का स्वभाविक सहयोगी करार दिया आसियान कारोबार और निवेश शिखर सम्मिलन में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने निवेशकों को बड़े पैमाने पर निवेश का नियोता दिया धाचागत और संस्थागत सुधारों के लिए NDA सरकार की पहलों का जिक्र करते हुए मोधी ने कहा कि सरकार कर विवस्था को पारदर्शी और सुइस्पष्ट बनाने की दिशा में तेजी से आगे बढ़ रही है प्रधान मंत्री ने बौधिक संपदा अधिकारों को सुरक्षा मोहिया कराने के लिए इस साल के अंतक व्यापक राष्ट्रे बौधिक संपदा अधिकार नीती लाने की उम्मीद जताई प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने आसियान देशों को भारत का स्वभाविक साजितार बताया उन्होंने कहा कि 20 वी सदी एशय की होगी प्रधान मंत्री ने कहा कि मौझूदा वक्त में सभी देशों के लिए भारत में सुनहरा अफजर है सम्मेलन से अलग प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने चीन के प्रधान मंत्री ली कश्यांग से मुलाकात की तोनों निताओं ने द्विपक्षे रिष्टों के साथ ही परसपर सरोकार के वैश्विक मुद्दों पर चर्चा की नरेंद्र मोदी जापानी समकक्ष शिंजो आबे से भी मिले जापान के प्रधान मंतरी आबे 11 दिसंबर को दुपक्षे शिखर सम्मिलन के लिए भारत आने वाले हैं आसियान भारत का चौथा सबसे बड़ा कारोबारी साचिदार है जबकि भारत आसियान के लिए छटा सबसे बड़ा कारोबारी देश है पिछले साल भारत और आसियान के बीच 76.52 अरब डॉलर का कारोबार हुआ था अखिले सुमन राज्य सभा टीवी और भारत और चीन आतंग की गुटों से जुड़ी जानकारियां साज़ा करने पर सहमत हुए हैं बेजिंग दौरे पर गया ग्रीह मंत्री राजना सिंग की चीन के शुष निताओं से मुलाकात के बाद साज़ा बायार में इसकी घूशना की गई दोनों देशों आतंगवात्परां अंतराष्टे मंचों पर सहयोग करेंगे भारती अधिकारियों ने PTI से कहा है कि इस सहयोग से दोनों देशों के सुरक्षा संबंध मजबूत होंगे और होफिया जानकारी साज़ा हो सकेगी अधिकारियों के मुताबिक इस से पूर्वोत्तर में उग्रवात सिने पटने में मदद मिलेगी पयान में नए सुरक्षा तंत्र का जिक्र भी है इसके अध्यक्षता दोनों देशों की ग्रही मंत्री करेंगे हर साल इसकी बैचक दिली और बेजिंग में होगी इसके अलावा एक और चारिक समीती बनेगी जो इसकी पहली बैठर अगले साल दिली में होगी और बांग्रदेश में बीती रात विपक्ष के दो शीर्ष नेताओं को युध अपरादों के लिए फासी दी गई इनमें जमात इसलामी के महासचेप अली एहसन मुहमद मुझाहिद और बांग्रदेश नेशलिस्ट पार्टी के नेता सलाहुद्दीन कादर 14 शामिल है इन पर 1971 में मुक्ती संग्राम के दोरा नरसंगार और बलातकार का दोश साबित हुआ उन्होंने अपना अपराच स्वीकार करते हुए करशाथ राष्ट्रोपती को दया याचिका दी थी राष्ट्रोपती ने दोनों की दया याचिका खारिच कर दी वद्वार को सुप्रेम कोट ने दोनों ने ताओं की फासी की याचिका बरकरा रखी थी मालदीव ने देश की ताजा स्थिती के बारे में भारत को जानकारी दी है मालदीव की विदेश मंत्री दुनिया ममून ने कल दिली में विदेश मंत्री सुशमस और रास्ते मुलाकात की दोनों निताव ने अपसी हिद से जुड़े कई मुद्दों पर बात की बाठा की बाद ममून ने बताया कि पिछले दिनों मालदीव में लगाए गया अपात काल की वज़ों के बारे में भारत को बताया गया बालदीप के रास्ट्रोपती ने चार नवंबर को देश में 30 दिनों के लिए आपातकार लगाया था लेकिन अंतरास्ट्रिय दबाव के बाद इसे एक सप्ताह में ही हटा दिया गया यहां रुकिंग एक छोटी से ब्रेक के लिए है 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 बहुत चारा फोक में इसे पस्ता था तो जहन में बच्पन से ही वह कहीं है कि वह अंदर आते जारा था सोई तक तीरे जगा देंगे कल को अंबर भी जुका देंगे हा हा है जजबा हो हो है जजबा सुल जा लेंगे उल्जे रिष्टो का मांजा हा मांजा नमस्कार मैं हूँ अमिर्त त्रिवेडी मुझसे मिलिए प्रोग्राम प्रुप्तगों में सिर्फ राज्य सबाह टीवी पर तुरे के बाद स्वागत है आपका औरीशा में सुखे का मुद्दा संसद में उठेगा भुबनेश्वर में कल भी जडी संसे दिदल की बाठक के बाद फुखे मंतरी नवीन पटनायक ने इसका एलान किया सूखे की मार जेल रहे ओडिशा के मुखे मंतरी नवीन पटनायक ने केंद्र सरकार से आर्थिक मदद की मांग की है नवीन पटनायक ने प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी और वित मंतरी अरुण जेटली को चिठी लिख कर राहत पैकेज की मांग की है राजे के बर्गर जिले के सोलेह में एक किसान सम्मेलन के बाद मुखे मंतरी ने चिठी लिखी नवीन पतनायक ने वित्मंत्री को लिखा है कि राज़े में मौझूद सूखे की इस्तिती से फसल को काफी नुकसान पहुँचा है उन्होंने केंदर सरकार से ब्याज़दर में कमी करने और फसल ब्याज़ प्रोटसाहन की अवदी बढ़ाने का अनुरोध किया है इधर ओडिशा कॉंग्रेस ने राज़े में किसानों की आत्म हत्या पर श्वेद पत्र जारी किया है इसमें राज़े सरकार की अंदेखी के चलते सौ से ज़्यादा किसानों की खुदकुशी का आरूप लगाया गया है साथ ही किसानों को प्रतियेकर 20 लाक रुपे मुआफ़ा और मारे गए किसानों के आश्रितों को 10 लाक रुपे मुआफ़ा देने की बात कही है कॉंग्रेस ने किसानों के मुद्दे पर सर्फदलिये बैठक बुलाने की भी मांग की है किसान के लिए compensation जो है जो उसको subsidy compensation और MSP और bonus उसमें सब बढ़ावा देना चाहिए और बहुत district drought affected भी है कि अंदर सरकार भी आँख मुझे के बंद करके चुप बैटे हैं तो एक तरफ अकाल है एक तरफ किसान अपना फसल नस्ट होने से आत्मात्या कर रहा है इसको रोकने के लिए हम जना दोलन करेंगे सरकार को जगाएंगे पुडिशा में परिस्थिती बहुत संगिन है किसानों की यहां मौत हो रही है बहुत distress में बहुत हतासा में ही आके किसान है राज सरकार अपने जबाब दही से मुझ मोड नहीं सकता है इसलिए इसको जल्द ही राज सरकार राजनेतिक उत्तरदाईतों को पुरा करने के लिए जबाब दही पुरा करने के लिए मेमरा नहीं भेजनी चाहिए के अंदर के पास इससे पहले गुरुवार को मुख्यमंत्री नविन पटनायक ने किसानों को एक फिसिदी की दर से कर्ज देने का अलान किया था साथ ही सूखा पिड़ित 21 जिलों में धान की खरीद में पृतिक विंटल 100 रुपे की आर्थिक मदद दी जा रही है राजे सरकार ने 1000 करोर रुपे सूखे से निपटने के लिए जारी किये हैं और छोटे मध्यम और सिमांत किसानों के लिए एक फिसिदी ब्याज पर कर सहायता की घोशना भी की है वहीं दूसरे राज्यों की बात करें तो उत्रप्रदेश भी इस साल भीशन सूखे की चपेट में हैं राजे सरकार ने 75 जिलों में से 50 जिलों को सूखा ग्रस्थ घोशित किया है इसके अलावा आंध्रप्रदेश, मध्यप्रदेश और महराज समेत कई राज्यों में आधे से ज्यादा जिले सूखा पेडिद घोशित किये जा चुके हैं महराश्टर के 15,747 गाओं सूखे की चपेट में हैं इन राज्यों में बड़ी संख्या में किसानों की आत्महत्य के मामले सामने आए हैं विरूर पोर्ट, राज्यसभा टीवी राश्टरपते प्रणमुखर जी ने एक बार फिर से सहिश्रोता का संदेश दोहराया है प्रणमुखर जी ने राश्टरपते भवन में भारत विदो के पहले अंतरास्ट्रे सम्मेलन का उद्गाटन किया इस मौकी पर उन्होंने कहा कि दुनिया अभी और सहिश्रोता के आगहा से निपटने के लिए संखर्श कर रहा है राश्टरपती ने उन विचार किया दिलाई जोसके लिए भारत जाना चाता है स्वामी विवेकानंद की संदेश को दोहराते हैं उन्होंने कहा कि दुनिया को अभी भारते सहिश्रोता और संबेधना का विचार सीखना चाहिए राश्टरपती ने तीन दिवसी समेलन में हिस्सा ले रहे विद्वानों से कहा कि वहुलवाद और बहुत संस्कृती बाद भारते जन्मानस के केंदर में है इस मौके पर विदेश मंत्री सुषमसवराज भी मौजूद थी राश्टरपती ने दुनिया भर की युवाग पीड़ी से अयर्वेद और दूस्ते भारते चेके सब रडालियों को पढ़ने और उससे लाब उठाने की अपील गी इस महां जया की झालते है Today witnessing events without precedent when the world is struggling to deal with the worst impulses of intolerance and hatred that mankind has ever witnessed. और बिहार की नई विधान सभा का पहला सत्र 30 नवंबर से 8 दिसंबर तक होगा कल शाम कैबनेट की बैठक में इसका फैसला हुआ पहले दो दिन नए विधायक श्वापत लेंगे और 2 दिसंबर को विधान सभाधिक्ष का चुनाव होगा इससे पहले मुख्यमंत्री नितिश कुमार ने पुलिस अधिकारियों के साथ कानून व्यवस्था की समीक्षा की कल मुख्यमंत्री की शपत और आज राज्य में कानून व्यवस्था को मजबूत करने के लिए बैठक सुशासन के लिए जाने जाने वाले मुख्यमंत्री नितिश कुमार ने पुलिस अधिकारियों के साथ बैठक करे जता दिया है कि उनकी सरकार की सबसे बड़ी प्राथमिक्ता कानून व्यवस्था है कानून व्यवस्था की समीक्षा बैठक में IG, DIG और बड़े अधिकारी विडियो कॉन्फेंसिंग के जर्ये शामिल हुए बैठक में नितिश कुमार ने अपराथ रोकने के लिए अधिकारियों को कई दिशा निर्देश दिये खासतर पर शेत्री अपराथ को लेकर विस्तरित चर्चा हुई बैठक में फैस्टा लिया गया कि सभी थाना इंचार्ज अपने जिले के S.P. से मुलाकात करेंगे और अपनी चौकी की सारी जानकारी मुहिया कराएंगे मुकी मंत्री नितीश कुमार ने बैठक के बाद कहा कि उनकी सरकार चेहरा नहीं काम को प्राथमिक्ता देने के लिए कटी बद्ध है बिरो रिपोर्ट राजी सभा टीवी बिजेपी ने केंद्रे खेल राज्य मंत्री सर्बनन सोनवाल को असम राज्य बिजेपी का ध्यक्ष निक्त किया है उन्हें राज्य में अगले साल की शुरुवात में होने वाले विधान सभा चुनाव के लिए बनाए गई प्रबंधन समीति के अध्यक्ष की भी जिम्यदारी दी गई है कॉंग्रिस छोड़कर बिजेपी में आए हेमंत विश्व शर्मा और इस समीति का उनिसायों जग बनाए गया है अगले साल की शुरुवात से होने वाले विधान सभा चुनाव में सर्बनन सोनवाल बिजेपी का मुख्य मंत्री का चेहरा हो सकते हैं सर्बनन सोनवाल को पार्टी अध्यक्ष बनाकर बिजेपी नए वोट बैंक की तलाश में है अभी तक हिंदी और बंगाली भाशी लोग बिजेपी के परंपरागत वोट बैंक रहे हैं और पंझाब के उपमुखे मंत्री सुबीर सिंग बादल ने राज्जी के विपक्षी दलों की श्रुकायत लेकर राश्टुपती से मुलाकात की उन्होंने विपक्षी दलों पर राज्ज Yaymi कानून विवस्था बिगारने का आरोप लगाया उपमुखे मंतरी सुभीर सिंग बादल के आरोपों का जवाब देने कॉंग्रिस की तरफ से अजय माकन सामने आए उन्होंने राज्जी की बधाली के लिए राज्जी की अकाली बीजिपी सरकार को जब्मिदार बताया और हुने कहा की पंजब सरकार राज्जी में कॉंग्रिस की बढ़ती लोग प्रियता से घब्रा कर अपनी नाकामिया छुपाने के लिए आरोप लगा रही है यह बात को पój करने की कोशिश फिलिडिकल लाइंज में तो अच्छी बात पर ऐसे नहीं है कि आप डवाइड करें जिससे देश को देश की यूनिटी पे असर हो मदिश्य आंदोलन से जूज रहे नेपाल की नेपाली कॉंग्रिस पाटिनी देश के ने सम्विधान में संशोधन की जरूत बताई है प्रमुक विपक्षि दल नेपाली कॉंग्रिस ने सतधारी सीपी एंड यूएमेल समेच चार दलों की बाठक में कहा कि संसत में तक काल इस बारी में चर्चा कराय जाने की जरूरत है नेपाल में ने सम्विधान का विरोध कर रही मधिशी आंदुलन कारी का प्रदेशन एक बार फिर उग्र हो गया सेंग्त राष्ट महसरचीव बान की मूर ने भी भारत नेपाल सीमा पर दवा पूर्ती के बाधित होने पर चिंता जटाई है उन्होंने इस सभी पक्षों से रुकावटे खत्म करने की अपील की है ये बायाद ऐसे वक्त में आया है कि मधिशी प्रदेशन कारीयों ने एक अम्बूलेंस और भारत से आएटित 20 लाख रुपे की दवाईल ले जा रहे एक ट्रक में आग लगा दी बीते करीब तीन महीने से मधिशी आंदोलन की वच्छे से भारत से लगी रक्सौल बीरगंज सीमा पर यातायाद बाधित हैं और इस सीमा से ही 70 फीसदी कारोबार होता है अंदोलन की चलते नेपाल में जरूरी समान की किल्लत है पंकचाडवानी ने साल की आई बी एसेफ विश्व स्नूकर चैंपिन्शिप जीत ली है विसमें हुए फाइनल मकाबने में उन्होंने चीनी की लाड़ी चाऊश इन थोंग को आच्छे से हराया पंकचाडवानी का पंद्रवा खताब है गोवा में भारत का अंतरास्ट्रे फिल्म समारुपूरी थूमधाम से मनाया जा रहा है सूचनौर प्रसार्म राजवर्धन सिंग राठोर ने आज भारतिय पैनुरमा के सेक्शन का उद्खाटन किया भारतिय पैनुरमा में इस बार दस भारतिय भार्शाव से 237 फीचर फिल्म में दिखाए जाएंगी गोवा में चल रहे अंतरास्ट्रे फिल्म फेस्टिवल का दूसरा दिन बेहत खास रहा फेस्टिवल में रिस्टोर्ड क्लासिक का ये सेक्शन लोगों के बीच आकर्शन का केंदर बना रहा इस सेक्शन में नेशनल फिल्म आर्काइव और नेशनल फिल्म हेरिटेज मिशन ने फिल्म निर्माण में काम आने वाले पुराने उपकरणों से दर्शकों को रूबरू कराया नेशनल फिल्म हेरिटेज मिशन की बनाई ये लगो फिल्म दर्शकों को खूब पसंद आई इस फिल्म का मकसद लोगों के बीच जगरुकता फैलाना है फिल्मों के सौ साल के इतिहास को संजोए इन पोस्टर, कियोस्क, फिल्म क्लिप्स और टेम्पलेट्स ने महुतसव को और भी खास बना दिया है इस कंसेप्ट सेज वेदर सिनेमा इस इम्मोर्टल ग्यारा दिन तक चलने वाले महुतसव में नबे देशों की दो सो नवास्ती फिल्मों का प्रदर्शन किया जाएगा इसमें शामिल होने के लिए देश और विदेश से फिल्म प्रेमी और कलाकार गोवा में जुटे हैं इर्फान समवादाता और अब बात करते हैं राज्जी सबहर टीवी के खासकार रिकरम आपकी आवास की आज का मुद्धा किसानों से जुड़ा है वो किसान जो दिनरात पसीना बाहाते हैं मेहलत करते हैं फसर उगाते हैं देश का पेट भरते हैं लेकिन खुद अपने खोन पसीन की कमाई की पाई पाई बचाने के लिए जद्द जहिद कर रहे हैं उमेद सिंग खत्री रोतक निवाशी आपके चैनल के माध्यम से बारत सरकार का द्यान आकरशित करना चाहता हूं कि बैंकों दुवारा किसानों का सोशन किया जारा है मेरे संपर्क माई किसानों का मैंने अधिक लिए ब्याज भी वापिस देल हुआ है इस बारे में किर्शी मंत्री ओम परकास दनखड़ से मिला उनों ने इस बारे में अर्द सरकारी पत्तर वीत मंत्रे लेको लिखा वीत मंत्री नादेश दिये के भी एक अपता में इसकी जाच करके रेपोर्ट दी जाए लेकिन उसका निश्कर्ष आज तक नहीं निकले है ब्याज के अतिरी प्रोसेसिंग फीश हर किसान से और वरस डेबिट की जा रही है जब के सभी परकार के लोन के उपर मत्र एक बार प्रोसेसिंग फीश ली जाए दिया किसानों को असानी से कर्ज मोहिया कराने के लिए किसान क्रेडिट कार्ड योजना के शुरबात की गए थी लेकिन इसके जरीए ले गए कर्ज पर हर साल लगने वाले शुल्क किसानों के परिशानी का सबब बन गए है और आप मौसम में भी किसानों को जूजना पड़ता है मौसम और कर्ज की दोहरी मार्स से किसान बेहाल है और अब वो इचाहते हैं कि हर साल कर्ज पर लगने वाला शुल्क खत्म किया जाए उमेद सिंग ने तीन साल पहले खेती के लिए हर्यारना ग्रामीन बैंक से पचास हजार का कर्ज लिया इसके लिए उन्होंने ब्यास के साथ प्रोसेसिंग फीस के रूप में 280 रुपए भी चुकाए उन्होंने साल भर के भीतर कर्ज दो चुका दिया लेकिन इस फीस से पीछार नहीं छुड़ा पाए हैं उमेद सिंग अब तक प्रोसेसिंग फीस के तौर पर 840 रुपए चुका चुके हैं जबकि उनकी देनदारी महस 280 रुपए की ही थी यही नहीं धर्याना के किसानों का आरोप है कि उनसे ना केवल जादा ब्याज बलकि नी रिक्षन के नाम पर भी अच्छे खासे पैसे वसूले जा रहे हैं मानविय भूल का हवाला देते हुए बैंकों ने कुछ किसानों का पैसा तो लोटा दिया लेकिन अब भी हजारों किसान परिशान है दरसल 1998 में किसानों की मदद के लिए केंदर ने किसान क्रेडिट कार्ड की शुरुवात की थी जिसमें 3 लाख तक के कर्ज पर प्रोसेसिंग फीस से छूट का प्रावधान था तीन साल पहले फीस लगाने का फैसला बैंकों के विवेक पर छोड़ दिया गया इस सिलसले में एक RTI भी डाली गई जिसके जवाब में पता चला कि ऐसे शुल्क लगा कर हर्याना ग्रामीन बैंक ने 2013-14 में 10 करोड से जादा की कमाई की वहीं अप्रेल 2014 से जून 2014 तक करीब 6 करोड रुपे इसी तरह जुटाए RBI ने साफ निर्देश दिये हैं कि बैंक प्रोसेसिंग फीज को आई का जरिया ना समझे किसान सवाल कर रहे हैं कि उनकी मदद के लिए शुरू की गई योजना में इस तरह के नियम जोड कर उनका बोच बढ़ाना कितना सही है तो अगर आप भी किसी समस्ते से परिश्वान है या आपके पास भी कोई ख़बर है तो बनिये सिटिजन रिपोर्ट और भीज़े अपनी रिपोर्ट आपकी आवाज एड़ी रेट आरस टीवी डॉट एन इसी डॉट इन पर और चलते चलते नसर हेडलाइन्स पर पौलालंपूर में पूर्वी इश्या शुकर समेलना जातंग वाद और जच्छन चीन साहर के मुद्दे पर हुगी बाचीत मलेश्यों की प्रवासी भार्टों को संबोधित करेंगे प्रुधान मंत्री प्रुधान मंत्री का अस्यान देशों को निवेश का नियोता 2025 तक 200 अरब जॉलर तक व्यापार बढ़ानी का इरादा पारदर शीकर व्यवस्था का भी बादा आतंकी गुटों से जोड़ी जानकारी साज़ा करेंगे भारत और चीन बिजिंग में ग्रिह मंत्री की चीन के शिर्ष निताओं के साथ दाठक के बाद साज़ा भायार अंतरास्चे मंचो पर बढ़ेगा सहिए बिहार में कानून वेउस्था कोसर बोच प्रात मिक्ता मुखी मंत्री नितिश कुमार का इलान 30 नवंबर से विधान सभात अस्थ हुआ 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 है